जब कर्ण का पहिया ज़मीन में फंस गया तो वह रथ से उतरकर उसे ठीक करने लगा। तब भगवान श्री कृष्ण ने मौका पाकर अर्जुन को कहा कि हे अर्जुन, अब बाणों की वर्षा करना शुरू कर दो। तब अर्जुन ने भगवान के आदेश का पालन किया और बाणों की वर्षा करना आरंभ कर दी। जब कर्ण निहत्था होकर गिर पड़ा तो कर्ण ने भगवान श्री कृष्ण की ओर देखा और कहा कि क्या ये तुम्हारा न्याय संगत निर्णय था? क्या ये तुम्हारी दयालुता है? क्या ये तुम अच्छा निर्णय दे रहे थे? तब भगवान श्री कृष्ण मुस्कुराए और उत्तर दिया कि अर्जुन का पुत्र अभिमन्यु जब चक्रव्यूह में फंस गया था तो आप सबने उसे धोखे में आकर उस पर सबने बेरहमी से मार डाला। तब तुम्हारा ज्ञान कहाँ था? ये कर्मों का प्रतिफल है और मेरा न्याय है। इसलिए सोच समझकर कर्म करें। और आज अगर आप किसी को चोट पहुंचाते हैं, किसी को दुख देते हैं, किसी का तिरस्कार करते हैं, किसी की कमजोरी का फ़ायदा उठाते हैं, वही कर्म आगे चलकर हमारी प्रतीक्षा कर रहे होते हैं और जैसा हमने किसी के साथ किया होता है, वो चीज़ें हमारी ज़िंदगी में लौटकर अवश्य वापस आती हैं। कहते हैं, जो औरों को देता शक्कर है, वो खुद भी शक्कर खाता है। औरों को देता शक्कर है, वो खुद भी शक्कर खाता है। औरों को डाले चक्कर में, वो खुद भी चक्कर खाता है। यह संसार नहीं भैया, सागर की मझधार है। औरों का बेड़ा पार कर, तेरा खुद भी बेड़ा पार है। जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे।